हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से Nifty की कंप्लीट Positional Analysis करने की कोशिश करूंगा और इस हफ्ते का भी लेवल analysis करने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को याद कराने की कोशिश करूंगा, जो लोग पीछे की वीडियो नहीं देखते हैं या याद नहीं रहता है उनको जरूर याद कराने की कोशिश करूंगा, क्योंकि क्लियरली मेरा व्यू था मार्च के बॉटम के बाद एक अच्छा खासा तेजी आएगी, अप्रैल में बाउंस आएगा, मार्च में गिरावट आएगी, मई में गिरावट आएगी और उसके बाद एक अच्छा खासा तेजी आ सकती है। तो मार्च के मार्च में आपने देखा bank nifty का अच्छा खासा बॉटम बनते हुए, Nifty में भी अच्छा खासा अठासी सौ का भी लोभ लगा, स्टॉक स्पेसिफिक अच्छा खासा अपसाइड डाउनसाइड दोनों तरफ देखा गया। सारी चीज़ें पोजिशनल पर्पज से बिल्कुल सही चल रहा है, लेकिन इंट्राडे के व्यू को अगर आप पोजिशनल व्यू से मैच करेंगे तो ज़रूर फंस सकते हैं। और जिन जो लोग मार्च की गिरावट से सदमे से निकले नहीं हैं उनको हमेशा हर थोड़ी सी भी गिरावट होती है उनको वही गिरावट दिखने लगती है। तो ये याद कराने की कोशिश करूंगा कि मैं मार्च में जो वीडियो बनाया था डाउ जोन्स के लिए, डाउ जोन्स के लिए क्लियर analysis था कि डबल टॉप बनाने जा रहा है और जाएगा, सितंबर तक डबल टॉप लगेगा। इंडियन इक्विटी मार्केट में कैसा परफॉर्मेंस रहेगा, अगर वो डबल टॉप बना सकता है तो क्या हम 50% 60% भी रिट्रेसमेंट नहीं करेंगे? वहां पे कहना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि सब लोग डाउन साइड की बातें सोच रहे थे, कोई भी खरीदने की बातें नहीं कर रहा था। वहां पे मैं केवल बोल रहा था कि यहाँ से बॉटम फिशिंग करना चाहिए अप्रैल के तेजी के लिए। लेकिन आप बिल्कुल same to same Dow Jones जिस दिशा में जा रहा है उसी दिशा में हम भी जा रहे हैं और दस हज़ार के ऊपर आके सस्टेन कर रहे हैं। स्टॉक स्पेसिफिक अच्छे खासे डबल टॉप के आसपास आ गए हैं, तो क्या Nifty भी आएगी? तो सबसे पहले इंट्राडे के पर्पज से भी आप लेवल ध्यान देंगे। नाइन्टी टू हंड्रेड का लेवल मैंने फिफ्टींथ और एटीन्थ मई से लगातार बोल रहा था कि एक लकीर खींच दीजिए कि ये लेवल कटेगा ऊपर की तरफ तो हम तेजी हो जाएंगे, वरना नीचे का ही चांस है, नाइन्टी टू हंड्रेड नहीं कटेगा। उस वीडियो में बोलने का मेरा मकसद यही था कि नाइन्टी टू हंड्रेड ऊपर की तरफ नहीं कटेगा, लेकिन कटा तो क्या हुआ, कटा तो आपके सामने रिजल्ट है कि हजार पॉइंट वहां से ऊपर है। तो लेवल का रिस्पेक्ट और टाइम का रिस्पेक्ट करना पड़ेगा। मार्च की तरह मार्च में गिरावट होने के बाद जो अभी साइकिल चल रहा है लॉन्ग टर्म के पर्पज से तेजी का चल रहा है। इसमें फॉर टाइम बीइंग तेजी और मंदी दोनों तरफ का जो साइकिल है, तो मंदी को ज्यादा मंदी की तरफ ना झुकाव करके तेजी के बारे में सोचना चाहिए और यही मेरा व्यू रहा है स्टॉक स्पेसिफिक। इसीलिए मैंने हमेशा बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढने की कोशिश किया है मैक्सिमम स्टॉकों में, और इस लेवल पे आकर के हम इंट्राडे शॉर्ट के लिए भी व्यू मेरा क्लियर कट है। ओवरऑल ये चीज़ें बोलने के पीछे सिंपल सा रीजन है कि लोग जो याद नहीं रहता है पोजिशनल ट्रेड, पोजिशनल व्यू, वो कहीं ना कहीं ट्रैप होते हैं और सबको मंदी ही दिख रहा है तो मंदी की बातें उनको अच्छी लगती है, तेजी की बातें इग्नोर करते हैं। एस बी आई 145 के आसपास का स्टॉप लॉस लगा करके, I T C 140 का स्टॉप लॉस लगा करके, कोल इंडिया, बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो कि एक बॉटम पे मई के में मिल रही थी। मई में फॉल सबसे लोअर लेवल पे, मार्च से जो हमने बोला था कि मई में कुछ बहुत सारे स्टॉकों का बॉटम बनेगा और वो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे हो जाएंगे, उन स्टॉकों को लोगों ने इग्नोर कर दिया और अभी भी क्या देरी हो गई है। तो अब हम ये सारी चीज़ें बोलने के पीछे सिंपल सा रीजन है कि जितनी भी analysis की जाती है वो लगभग लगभग 99% एक्यूरेट होती है। गलती क्या होता है, क्योंकि आपके माइंड में निगेटिविटी है और हमने निगेटिविटी बोल दिया शॉर्ट टर्म के लिए, तो आप उसके बेस पे ट्रेड करते हैं और फिर वो लॉस में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस कारण से, और रह गई बात कि अब इस लेवल पे आकर के मैं बिल्कुल भी बाई के लिए सलाह नहीं दूंगा। अब हम analysis पे आते हैं। लॉन्ग टर्म के पर्पज से जो analysis है, ये जो प्राइस है इसने जो 9200 का लेवल को क्रॉस किया, हमारा मैक्सिमम Target इस मूव का 10,088 का था और इसके ऊपर फ्राइडे के दिन क्लोज होना ये दर्शाता है कि ये लेवल एक इम्पोर्टेंट, इस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट हुआ है। क्या ये ब्रेकआउट सस्टेन करेगा? तो ब्रेकआउट सस्टेन करने के लिए लगभग 10,270 और 10,343 इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग आना ही चाहिए, वरना उस लेवल को टच करके 10,260 343 ये एक मेजर Target है। उस लेवल को टच करके हम इस लेवल को भी तोड़ेंगे, एक बॉटम बनाएंगे 9785 और 95 98 के आसपास, और यहां से एक तेजी करेंगे जो कि डाउ जोन्स डबल टॉप बनाएगा। तो क्या हम 11,090 की तरफ नहीं आएंगे? तो 11,090 भी टच करेंगे। और ये कब करेंगे, कैसे करेंगे, इसका जानने के लिए हमारे मेंबर्स जोन से जुड़िए, वहाँ पे मैं इसकी विशेष analysis करूंगा, ऐसा क्या रीजन है कि यहाँ पे आएगा। तो ये रहा व्यू फॉर Nifty. तो Nifty को अगर कल के लिए इंपॉर्टेंट, मंडे के लिए मैं आप लोगों को व्यू दे दूं कि 260 के नीचे की क्लोजिंग होना ही चाहिए और होगा। इसकी पूरी पूरी 99% मेरा व्यू है कि गैप अप खुल करके नीचे ही हम क्लोज करेंगे और उसके बाद दो ढाई तीन दिन की अच्छा खासा करेक्शन आएगा, जिसमें हम 10,000 के लेवल को भी क्रॉस कर सकते हैं नीचे की तरफ। ओवरऑल यहाँ पे सेल ऑन राइज मार्केट हो गया है और जब तक 9700 और 9600 के आसपास नहीं आते हैं तब तक बाजार में बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं ढूंढना चाहिए। लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक हमारे जितने भी क्लोज मेंबर है उनको पता है कि मैं स्टॉक स्पेसिफिक सेल के लिए जो सलाह दे रहा हूँ वो भी सही चल रहा है, और जो लोग कैश में बाई अपॉर्चुनिटी इन्वेस्टमेंट पर्पज से करना चाह रहे हैं उनको भी एक्यूरेट लेवल analysis की जा रही है। आप पिछले कई दिनों से मेरे कैश के स्टॉक आप देख रहे होंगे, C D S L, P T C, B H E L out perform कर रहे हैं, I T C, S B I और बेचने लुपिन। तो एज फॉर analysis बिल्कुल एक्यूरेट हमारा व्यू मैच कर रहा है। आपको Stock Market में पैसा कमाना है तो स्टॉक को ढूंढिए, न कि केवल Nifty को। Nifty का लेवल देख करके ये ट्रैपिंग के लिए भी Nifty को, इसको बोलते हैं Nifty डाइवर्जन, सेक्टोरियल डाइवर्जन। तो विशेष जानने के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए analysis शेयर करने वाला हूं, जो कि मेंबर्स के लिए होगा, जो स्टॉक स्पेसिफिक हो सकता है, और, और भी इसके बारे में Nifty की कंप्लीट analysis करने की मैं कोशिश करूंगा। तो ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, और bank nifty के लिए मैं दूसरा वीडियो भी आप लोगों को साझा करूंगा इसी पब्लिक ग्रुप में। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और जो भी मेरा व्यू है only for educational learning purpose है। Thanks for watching this video.